Hello Alpha Members, आप लोगों के साथ एक वीडियो जो है अभी हमने शेयर की थी मेन फोरम के ऊपर। उसके बाद जो भी हमारे Alpha Members के ग्रुप हैं उनके ऊपर आपको व्हाट्सएप के ऊपर कुछ पुरानी वीडियो हमने शेयर की है आपके साथ। वो पुरानी वीडियो शेयर करने का जो पर्पज़ है वो आपको समझने के लिए कि कंपनी का किस तरीके का स्ट्रक्चर है, कंपनी ने पीछे पास्ट में क्या किया, कैसे चले, क्या कैपिटल स्ट्रक्चर आज की डेट में है, कंपनी फाइनकेम क्या करती है, क्या परिस्थिति है, तो उन सबको समझाने के लिए। तो इन सभी बातों को समझने के बाद जो है आप इस वीडियो को देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी, क्योंकि वो पुरानी वीडियो का पर्पज़ ये था कि मैं आपको वो चीज़ समझा सकूँ। और मैंने तो करीबन तीन साल पहले ही अनाउंसमेंट कर दी थी कि कंपनी डीमर्जर करेगी करेगी, जब तक तो कोई भी मतलब लेना देना नहीं था किसी भी को भी डीमर्जर से। लेकिन मैं मैनेजमेंट के एक्शंस को समझ रहा था कि मैनेजमेंट किस तरीके से रिस्ट्रक्चरिंग करना चाह रही है। और अभी भी मैं काफ़ी आश्वस्त हूँ कि अभी एक और इस पूरी प्रोसेस को कंप्लीट हो जाने दो, फिर मैं आपको इस कंपनी के फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन के बारे में भी आगे चर्चा करूँगा कि जब ये दो कंपनी अलग-अलग बन जाएंगी फिर Meghmani Organochem जो बनेगी कंपनी वो क्या कर सकती है। तो वो चर्चा मैं बाद में करूँगा, क्योंकि वो अभी सस्पेंस जो है अभी छोड़ देते हैं, क्योंकि उसका अभी कोई सर पैर नहीं है। तो जब तक कंपनी हमारी अलग होके ना आ जाए फिर हम उसको एक दूसरे तरीके से या दूसरे एंगल से सोचने की कोशिश करेंगे। तो देखिएगा, सबसे पहली बात परिस्थिति क्या है। परिस्थिति ये है कि अब फाइनल ऑर्डर की तरफ हम बढ़ रहे हैं। फाइनल ऑर्डर नहीं आया है, ये कभी आप सोच रहे हैं कि इसको फाइनल ऑर्डर, ये इंटरिम ऑर्डर है, बट 99% केसेस में ये जो ऑर्डर होता है यही इस तरीके के केसेस के अंदर फाइनल ऑर्डर होता है। कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केसेस छोड़ दें तो बात अलग है। अब ये ऑर्डर आएगा कब? तो अभी एनसीएलटी की जो है आ, कुछ वेकेशंस रहती हैं मई के महीनों में भी, तो ये जो ऑर्डर है हो सकता है कि 30 दिन के अंदर इस ऑर्डर को जो है हम उम्मीद करते हैं कि आ जाना चाहिए अभी भी आज से 30 दिनों के अंदर। तो हमारे पास जब ये ऑर्डर आएगा तो इस ऑर्डर के बाद होगा क्या? इस ऑर्डर के बाद करीबन 10 से 15 दिन जो है और लग जाएंगे। एक अपॉइंटेड डेट जो आएगी, जो मैंने आपको बताया भी ऑर्डर में, कि उस अपॉइंटेड डेट से जो है कंपनियां जो है डीलिस्ट होंगी। तो इन दोनों कंपनीज को डीलिस्ट करा दिया जाएगा। अब डीलिस्टिंग के बाद रीलिस्टिंग होगी उन दो कंपनीज की, तो उस पूरी प्रोसेस में करीबन डेढ़ दो महीने का समय नॉर्मल केसेस में लग जाता है। तो कंपनी के अगर ब्रोशर को देखें या कंपनी के एनुअल रिपोर्ट को देखेंगे तो आपको और को और डिटेल मिल जाएगी। तो मैं एक टाइम फ्रेम लगा रहा हूँ कि लगभग दो महीने का टाइम, तो दो महीने तक जिसको भी पैसे की ज़रूरत होगी उसको दिक्कत हो सकती है कि ये जो पैसा आप इसको डालें वो सेल ना कर पाएँ। तो ये ध्यान रखना, एक लिक्विडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है। तो जो भी अपनी पोजीशन ले उसमें इस बात को ध्यान रखें।
दूसरी बात है कि हज़ार के बदले में हज़ार शेयर Meghmani Organics की जगह मेघमनी ऑर्गेनो कैम के मिलेंगे, जो मेघमनी का ही बिजनेस है। इसके अलावा मेघमनी फाइन कैम के जो शेयर्स हैं वो आपको एक हज़ार शेयर पर 94 शेयर्स मिलेंगे। तो वो नंबर्स कम है, लेकिन उस शेयर्स की फेस वैल्यू दस रुपये है। मैं ये जो चर्चा है यहाँ पे जो स्ट्रेटेजी है वो आपको बताना चाहूँगा कि बड़े प्लेयर क्या कर रहे हैं, क्यों ये शेयर जो है नीचे करेक्शन नहीं दे रहा है, क्योंकि हमें भी बहुत इंतज़ार था कि सौ, एक सौ पाँच पे, एक सौ दस पे हमें शेयर मिले, लेकिन ये नहीं मिला, तो भी हमें जो है मजबूरी में थोड़ा ऊपर ही शेयर लेने पड़े। और भी जो फर्दर बाइंग हमने की इस हफ्ते के दौरान। तो मैंने आपको यही जो है चर्चा करनी थी कि ये शेयर किस तरीके से बटोरा जा रहा है, क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है। और ध्यान रखिएगा, जिन लोगों के पास धैर्य नहीं है, पेशेंस नहीं है, उनके काम की नहीं है ये वीडियो भी काम की नहीं है और उनके पैसे भी नहीं बनने। तो केवल धैर्य का काम है, पेशेंस जो है वो चाहिए अब आपको। तो क्योंकि आपके अंदर कितनी भी समझदारी हो लेकिन आपके अंदर पेशेंस नहीं है तो आप इस बाज़ार से तो पैसा नहीं कमा सकते, ये तो पक्का है। तो ये धैर्य का काम है। तो जिन लोगों के पास धैर्य है वही इससे पैसा बनाएंगे, ये भी बात ध्यान रखिएगा। स्मार्ट प्लेयर्स जो है वो धैर्य भी रखते हैं, एक लॉन्ग टर्म विजन रखते हैं और उसी से वो पैसा बनाते हैं। तो इसमें जो पैसा बन रहा है वो कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो कलकत्ता बेस्ड हैं, कुछ ऐसे हैं जो अहमदाबाद बेस्ड हैं, कुछ ऐसे हैं जो मुंबई बेस्ड हैं, जो इस शेयर को जो है मेरे से भी ज़्यादा अच्छे तरीके से समझते हैं और वो बहुत अच्छे तरीके से जो है इस शेयर के साथ प्ले कर रहे हैं। ये भी मैं आपको बता दूं, उन लोगों को उम्मीद नहीं थी कि उनको ये एक सौ इकतालीस रुपये के भाव पर वो इस ये शेयर लेंगे। उनको ये लग रहा था कि इसको सस्ते से भाव में बटोर लिया जाएगा और रिटेल इन्वेस्टर्स को पागल बना दिया जाएगा। लेकिन रिटेल इन्वेस्टर्स काफ़ी समझदार है, जागरूक है। अब वो इस बात को समझता है कि आपको सस्ते रेट में हम अपना शेयर नहीं देंगे, और वो जो सारा दम आपने दिखाया है वो इसके अंदर काबिल तारीफ़ है। तो जैसा कि मुझे अभी लगता है कि ये शेयर यहाँ से आने वाले दो साल से लेके ढाई साल के अंदर, मैक्सिमम थ्री इयर्स में, अगर बाज़ार की दशाएं ठीक हुई, ये कंडीशंस है स्टॉक मार्केट की दशाएं अगर ठीक हुई, तो ये शेयर डबल हो सकता है। मुझे मिनिमम बेसिस पे लगता है, मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं होती क्योंकि स्काई इज़ द लिमिट. तो मुझे डबल की उम्मीद है अगले तीन साल के अंदर शेयर होल्डर की वेल्थ। मैं शेयर के प्राइस के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। तो ये जो शेयर है, इस शेयर के अंदर सबसे ख़ास बात क्या है कि क्या ये शेयर अपने दम पर एक सौ इकतालीस रुपये के भाव पे खड़ा हुआ है, ये कुछ और कहानी है इसमें, तो उसको मैं चर्चा करूंगा।
देखिएगा, ये जो कंपनी है अभी हाल फिलहाल में जो है अभी 14.9 की पी रेशो पर ट्रेड कर रही है। तो अगर ये 14.9 की पी पर ये जो शेयर ट्रेड कर रहा है तो क्या ये महंगी वैल्यूएशन है? Answer is no. इस पिगमेंट के अंदर इस साइज़ की कंपनियां करीबन 20 से 25 के पी रेशो पर ट्रेड करती हैं। तो अगर आप उस एंगल से देखेंगे इस शेयर्स को कि 20 से 25 की पी रेशो पर ये कंपनियां ट्रेड करती हैं तो ये शेयर महंगा है या नहीं है। अब हम बात करते हैं कि Meghmani Organics का जो कंसोलिडेटेड प्रॉफिट है वो करीबन 200 करोड़ के आसपास हम उम्मीद करते हैं कि इस साल का होगा, हालांकि कोविड की वजह से थोड़ा सा उस पर डेंट पड़ता है। अब ये जो कंपनी हमारे को मिलेगी Meghmani Organics, उसके शेयर के बारे में मैं आपके साथ बात करूंगा। हमारे पास मान लीजिएगा हज़ार शेयर है मेघमनी के, तो ये हज़ार ही रहेंगे और 94 शेयर फाइन कैम के आ जाएंगे। इस शेयर्स के, इस कंपनी के पास 25.33 करोड़ शेयर्स हैं और इसमें 4 करोड़ कुछ लाख शेयर्स हैं, तो मैं एग्जैक्टली 4 करोड़ से कैलकुलेशन करूंगा और इसमें भी 0.33 को हटा देता हूं, तो मैं 25 करोड़ से इसकी कैलकुलेशन करूंगा। देखिएगा, इस कंपनी की मार्केट कैप अगर आप देखना चाहेंगे तो ये 3589 है। अपनी लाइफ की हाईएस्ट मार्केट कैप के ऊपर ये शेयर खड़ा है, क्योंकि हाईएस्ट प्राइस के ऊपर ही ये ट्रेड कर रहा है। अब बात ये है कि ये जो 25.33 करोड़ शेयर्स हैं, इसके सामने 33 तो हमने हटा दिया और यहाँ पे 4 करोड़ शेयर्स। तो ये जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है ये जो है बेसिक पैरामीटर होता है कंपनी का। तो आप अगर आप इसको 3 इयर्स डाउन the line अगर आप 3 साल का प्रोजेक्टेड कैश फ्लो देखें या प्रोजेक्टेड प्रॉफिट देखें तो उसी के हिसाब से वैल्यूएशन होगी। देखिएगा, स्टॉक मार्केट में वैल्यूएशंस फ्यूचर अर्निंग्स के ऊपर होती है, पास्ट में क्या हुआ वो डिपेंड नहीं करता। तो जो फ्यूचर अर्निंग्स हैं वो एक मेजर रोल प्ले करती है। अब इसकी फ्यूचर अर्निंग्स के अंदर जो मुझे पर्सनली लगता है कि 3 साल बाद ये जो कंपनी है इसके पिगमेंट डिवीज़न में ज़्यादा एक्सपेंशन नहीं है, लेकिन एग्रो में इनके पास एक्सपेंशन है। उन सबको कैलकुलेट करते हुए हमें ऐसा लगता है कि ये कंपनी मेघमनी जो ऑर्गेनोकेम है, ऑर्गेनोकेम जो बनेगी वो करीबन ढाई हज़ार करोड़ से लेकर तीन हज़ार करोड़ की सेल जनरेट कर रही होगी करीबन करीबन 3 साल बाद। यानी कि आज से अगर आप 3 साल बाद देखें, हम 2021 में तो 23 या 24 के आसपास ये जो कंपनी है ये ढाई हज़ार करोड़ से लेके तीन हज़ार करोड़ के बीच में सेल करेगी, क्योंकि कमोडिटी इस पर डिपेंड करती है। तो क्रूड ऑयल के प्राइसेस काफ़ी जो है डिसाइसिवली जो है रोल प्ले करते हैं। लेकिन जिस तरीके से ई व्हीकल्स पे आ रहे हैं तो हमें लग रहा है कि क्रूड ऑयल के प्राइसेस ऊपर की तरफ नहीं बढ़ेंगे, और अगर नीचे की तरफ आते हैं तो फिर और पॉजिटिव हो सकता है। और इसके हिसाब से हमें लगता है कि 8% का नॉर्मल जो है मार्जिन ये कंपनी जनरेट करेगी, यानी कि 200 करोड़ रुपए का प्रॉफिट ऑर्गेनोकेम एक साल के बेसिस पर जनरेट करती हुई नजर आएगी।
और ये जो कंपनी है क्लोरो एल्कलाइज जिस बिजनेस के अंदर है, यानी कि Meghmani fine chem limited MFL, ये कंपनी भी करीबन 2000 करोड़ से लेके साढ़े तीन हज़ार करोड़ के बीच में सेल करती हुई नजर आएगी, क्योंकि ये थोड़ा साइक्लिकल बिजनेस है तो एग्जैक्ट प्रिडिक्शन, प्रिडिक्शन जो है वो डिफिकल्ट हो जाती है। तो हम एक एवरेज लेते हैं कि ये भी ढाई हज़ार करोड़ के आसपास की सेल करेगी। लेकिन इसका जो प्रॉफिट है वो वेरी करता है, कभी ज़्यादा भी हो जाता है कभी कम भी हो जाता है। तो हम ये भी मान के चलते हैं कि ये कंपनी भी 8 से 10% बिजनेस के अंदर प्रॉफिट जनरेट करेगी। तो मैं लोअर साइड में 8% का ही मार्जिन लेके चलता हूँ और करीबन 200 करोड़ रुपए ये भी प्रॉफिट कमाएंगी। यानी कि जो दोनों कंपनियां वो 200-200 करोड़ रुपए प्रॉफिट कमाएंगी। अब इस निष्कर्ष पर निकले अगले 3 साल के लिए। अब जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स होते हैं वो तो इसी तरीके से सोचते हैं। अब यहाँ पर अगर मैं चर्चा आपके साथ करूं कि अब अगर ये दोनों कंपनियां मेघमनी ऑर्गेनोकेम और मेघमनी फाइन केम लिमिटेड 200-200 करोड़ रुपए का प्रॉफिट जनरेट करती है, थोड़ा सा 19-20 आप लगा लीजिएगा, तो ये कंपनी अगर 20 के पी रेशो पर काम करती हुई नजर आएगी तो मार्केट कैप होगी यानी कि 4000 करोड़ रुपए, यानी कि 4000 करोड़ रुपए। और आज की डेट में मार्केट कैप है 3589। तो हम थोड़ा सा कंजर्वेटिव मानते हैं कि चलिए कि 10% का हम मार्जिन ऑफ एरर्स ले लेते हैं, स्टैटिस्टिकल एरर्स ले मानते हैं कि इतनी हो सकती है हमारी, तो 3600 करोड़ रुपए यानी कि जो आज के का भाव है वो भाव शायद मेघमनी ऑर्गेनोकेम को आफ्टर the delisting भी मिलेगा। ठीक है जी, नियर बेस पे जो नई कंपनी आएगी वो भी हो सकता है कि आपको वैल्यू कम करती हुई नज़र नहीं आएगी, क्योंकि इसमें से जो क्लोरो एल्कलाइज वाला बिजनेस है उसको नॉर्मली जो वैल्यूएशंस हैं वो उसके हिसाब से मिलती थी। और अब पिछले 3 महीने के अंदर शेयर चलने का भी रीज़न ये है कि उस तरीके के बिजनेस में री रेटिंग हो रही है बाकी कंपनीज की भी, राइट। अब एमएफएल की जो वैल्यूएशंस की थी जिग्नेश शाह ने, जो डीमर्जर के लिए वैल्यूएशंस रिपोर्ट तैयार की थी, उन्होंने एमएफएल की वैल्यूएशंस के लिए एग्जिस्टिंग प्रॉफिट्स को लिया था, यानी कि जो उस समय पर वर्तमान में प्रॉफिट थे जो करीबन 80 करोड़ थे, और उस 80 करोड़ के हिसाब से, उस 80 करोड़ के हिसाब से उन्होंने जो पी वैल्यूएशंस ली थी वो 4 की ली थी। यानी कि अगर उस मोटी मोटी कैलकुलेशन को देखेंगे तो वो 4 की पी ली थी, और उन्होंने फिर थोड़ा सा मार्जिनली इसको ग्रोथ के पैरामीटर के साथ 20 करोड़ रुपए और बढ़ा दिया था, यानी कि वो अज्यूम कर रहे थे कि 100 करोड़ का प्रॉफिट होगा, 4 की पी होगी, तो यानी कि 400 करोड़ रुपए पे इस वैल्यूएशन को आंका गया।
मैं उनकी वैल्यूएशंस को चैलेंज नहीं कर रहा, क्योंकि अगर कोर्ट उस वैल्यूएशंस को मानता है तो ये वैलिड ही होगी, बट एमएफएल की वैल्यू कम आकी गई, जो मुझे लगता है, क्योंकि उस समय पर गुजरात एल्कलाइज वाली जो कंपनी है और जीएचसीएल यानी कि गुजरात हैवी केमिकल्स लिमिटेड, उन कंपनीज की वैल्यूएशंस भी लोअर साइड पे थी जिस समय डीमर्जर अनाउंस हुआ। तो ये वैल्यूएशन जो है ये जस्टिफाई नहीं है। तो ये इस एमएफएल की जो वैल्यूएशन है ये जस्टिफाई नहीं है, लेकिन इसकी वजह से जो नंबर ऑफ शेयर्स हमें 94 मिल रहे हैं, और वो 94 की जगह अगर आज की परिस्थिति होती, आज की वैल्यूएशन होती, तो करीबन करीबन हमें 120 से 130 शेयर मिल रहे होते। लेकिन उस समय सारे शेयर पिटे हुए थे और फाइन कैम का शेयर भी जो है उसी वैल्यूएशंस के हिसाब से निकाला गया जो गुजरात एल्कलाइज की या गुजरात हैवी केमिकल्स लिमिटेड यानी कि जीएचसीएल की निकाली गई। और उस समय एमएफएल का बिजनेस खाली purely purely caustic soda business था। क्लोरोमीथेन और हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है उसके अंदर आने वाले थे या आ, आने की तैयारी कर रहे थे। तो वैल्यूएशंस जो है एमएफएल की लोअर साइड पे हुई, जिसकी वजह से हमें केवल 94 शेयर मिलेंगे। लेकिन आज परिस्थिति बदल चुकी है, आज परिस्थिति बदल चुकी है। आज परिस्थिति ये है कि मेघमनी फाइन कैम लिमिटेड आज की डेट में 100 करोड़ ही प्रॉफिट जनरेट करेगी। अभी मैं फ्यूचर की बात नहीं कर रहा, फ्यूचर की बात नहीं कर रहा, मैं आज की बात कर रहा हूँ, क्योंकि जो 200 करोड़ है वो फ्यूचर में, ये तो अभी Meghmani Organics तो 170 180 करोड़ तो आराम से अभी भी जनरेट करेगी, तो 200 इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एमएफएल अभी शायद 100 करोड़ ही जनरेट करे। तो जब एमएफएल 100 करोड़ रुपए जनरेट करेगी, अगर एमएफएल 100 करोड़ रुपए जनरेट करेगी तो अब उस वैल्यूएशन को समझिएगा। अगर एमएफएल 100 करोड़ रुपए जनरेट करेगी तो इसको वैल्यूएशन अब 4 की नहीं मिल रही है, ये ध्यान से समझिएगा। अब इसको वैल्यूएशन 4 की नहीं मिल रही है, बाजार में परिस्थिति बदल चुकी है और आप जानते हैं कि पिछले एक साल में जो स्टॉक मार्केट चली है, इसको वैल्यूएशन मिल रही है 10 की, और ये वैल्यूएशन बनती है 1000 करोड़। और अगर 1000 करोड़ को अगर आप 4 से डिवाइड कर दें तो इस शेयर्स की वैल्यूएशन बनती है 250 रुपये। यानी कि जो आपको 94 शेयर्स मिलेंगे वो 250 रुपये के हैं। यानी कि 1000 शेयर के ऊपर जो आपकी इन्वेस्टमेंट थी वो तो एज it is रह जाएगी Meghmani Organics में, और इस 250 के बदले में आपको 94 शेयर्स मिलेंगे, तो इनकी वैल्यू आपको क्या आ रही है, तो आप देखिएगा 250 इंटू नाइन्टी फोर, तो ये वैल्यू आती है तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये, तेईस हज़ार पाँच सौ। यानी कि अगर आज आप एक लाख इकतालीस हज़ार रुपये लगाते हैं तो आपको तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये का गेन आ रहा है। और वो तेईस हज़ार पाँच सौ कहाँ तक जाता है, तेईस हज़ार पाँच सौ डिवाइडेड बाई एक लाख इकतालीस हज़ार परसेंटेज टर्म्स में, that is approximately seventeen percent. तो इसका मतलब है कि इस शेयर्स के अंदर अभी भी सत्रह परसेंट के जो है राइज हो सकता है। तो इस शेयर्स में अभी भी कितना राइज हो सकता है, इसमें अभी भी सत्रह परसेंट का राइज हो सकता है। तो ये जो सत्रह परसेंट का राइज है, इसके लिए जो है अभी इतना पोटेंशियल इस शेयर्स के अंदर बचा हुआ है।
तो ये तो हो गई पोटेंशियल की। और आपने मेरी पिछली वीडियो भी सुनी होगी तो मैंने भी वहीं पर ये अगर एक सौ पचास रुपये में अगर आप बीस रुपये जोड़ते हैं, एक सौ चालीस में बीस रुपये जोड़ते हैं तो one sixty eight, one seventy, और वही प्राइस मैंने आपको बताया भी थे कि एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी रुपये के आसपास एग्जिट करने का जो है प्राइस वो फेयर वैल्यू के आसपास आ जाएगा। ये तो मैंने बताई आज की वर्तमान परिस्थिति, लेकिन मुझे क्या लगता है, मुझे क्या लगता है, ये मेरी अपनी जजमेंट है। और मेरे अलावा जो कलकत्ता में बैठे ऑपरेटर्स हैं, जो लोग मुंबई में बैठे ऑपरेटर्स हैं, जो गुजरात या अहमदाबाद से जो ऑपरेट कर रहे हैं, उनके दिमाग में क्या चल रहा होगा वो मुझे पढ़ना है। मुझे जो पर्सनली लगता है वो ये लगता है कि ये कंपनी अगले तीन साल के अंदर 200 करोड़ रुपए का प्रॉफिट जनरेट करेगी, राइट। लेकिन आज कर रही है 100 करोड़ का, और ढाई सौ रुपये उस कंपनी की वैल्यू बनती है जो कि डीमर्ज होके आएगी मेघ मनी फाइन क्या। अगर 200 हो जाती है तो वैल्यू बनती है पाँच सौ रुपये, वैल्यू बनती है पाँच सौ रुपये। लेकिन my dear, जब ये कंपनी 200 का करोड़ जनरेट करेगी तो ये शेयर 10 के पी पर नहीं चलेगा, ये बड़ी कंपनी की कैटेगरी में आ जाएगा और ये 15 के पी पे जाएगा। और मैं इस तरीके के केस अपने Aarti industries, Shriram fibres, SRF के शेयर्स में ऑलरेडी देख चुका हूँ। अतुल लिमिटेड भी इसका एग्जाम्पल है, और बहुत सारी कंपनी है जहाँ पे मैंने इस तरीके की वैल्यूएशंस की री रेटिंग देखी है। तो ये कंपनी बनेगी तीन हज़ार करोड़ की। तो तीन साल बाद आप इस शेयर्स की वैल्यू समझिए कि तीन हज़ार डिवाइडेड बाय चार, साढ़े सात सौ। और यही रीज़न है कि प्रमोटर की होल्डिंग भी इस कंपनी में ज़्यादा है, यानी कि प्रमोटर इस कंपनी में अपने स्टेक को ढीला नहीं कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर भी वैल्यूएशन साढ़े सात सौ रुपये की बनेगी। तो जो नाइन्टी फोर शेयर्स हैं वो साढ़े सात सौ रुपये के भाव तक जा सकते हैं अगले तीन साल में। अब बात यह है कि जाएंगे तीन साल में, दो साल में या एक साल में, या बड़े प्लेयर्स क्या सोचते हैं, ये है पूरी की पूरी घटना। तो बड़े प्लेयर क्या सोचते हैं अब वो सुनिएगा। देखिएगा जो ढाई सौ रुपये में लिस्ट होगा ना, ये ढाई सौ रुपये में जो शेयर होगा, इसको कोई छोड़ने वाला ही नहीं है। ये रिटेल इन्वेस्टर्स के हाथ से छीन लिया जाएगा ये शेयर। आप करोगे कोई आपसे छीनने आ जाएगा? नहीं, छीनने नहीं आएगा, लेकिन जो शेयर्स आपको फ्री में मिलेंगे और आपके पुराने शेयर की कीमत सेम रह जाएगी। तो रिटेल इन्वेस्टर किस तरीके से सोचता है, अरे ये तो मेरे को फ्री के शेयर है, चलो इनको बेच दो, और वो मिले भी कम। अब ये तो हज़ार शेयर होंगे तो नाइन्टी फोर शेयर बोला यार कौन इनको संभालता फिरेगा, और किसी पर सौ शेयर है तो नौ शेयर आएगा, वो कहेगा चलो इसको बेचो यार, राइट। लेकिन ये जितने बड़े प्लेयर्स हैं जिनका मैंने अभी जिक्र किया, वो इस फिराक में है कि ये शेयर उनको ढाई सौ में मिल जाए। कितने में मिल जाए? ढाई सौ में। और मैं अपनी बात करता हूँ, मैं इस शेयर को साढ़े तीन सौ रुपये में भी नहीं छोड़ने वाला। अगर ये शेयर साढ़े तीन सौ रुपये में भी मिला ना, तो मैं इसको छोड़ने वाला नहीं हूँ साढ़े तीन सौ रुपये में भी, अगर लिस्टिंग पे। अपने तो बेचूंगा ही नहीं मैं, ये तो बात पक्की है।
मैं अपने तो बेचूँगा नहीं, सारा गेम तो इसी में है, तो मैंने तो ये साढ़े तीन सौ में भी लेना है। तो अगर मेरी सोच ये है कि मैं इसको साढ़े तीन सौ में लूँगा तो इसके लिए शेयर कहाँ से आएगा, मेरी डिमांड। तो इस ढाई सौ से लेकर साढ़े तीन सौ तक सोच रखने वाले और भी लोग होंगे, मैं अकेला तो होऊँगा नहीं। तो ढाई सौ से साढ़े तीन सौ तक सर्किट लगेगा। और हकीकत बात बताता हूँ ये कि अभी एक शेयर है गैलेक्सी, ठीक है, सर्फेकेंट्स, तो गैलेक्सी सर्फेकेंट्स के साथ जो हुआ ना वो इसके साथ होगा, तो जाके सर्च कर लीजिएगा एक बार। जैसे सोलार एक्टिव का शेयर आया तो सोलार एक्टिव देखिएगा ढाई सौ, तीन सौ, पौने तीन सौ, वो भी ऐसे डीमर्ज होके आया था। आज पंद्रह सौ रुपये का भाव है। मैंने भी आपको नौ सौ पचास रुपये पे मैंने आप Alpha Members को खरीदने की सलाह दी थी आप लोगों को, और आप में से बहुत लोगों ने सोलार एक्टिव में भी पैसे बनाए। आज पंद्रह सौ से ऊपर का भाव है और मेरा पहला टारगेट ही पंद्रह सौ का था, जो अब बढ़कर मेरा अट्ठारह सौ रुपये से लेकर दो हज़ार के बीच का है। तो सोलार एक्टिव पे भी अपडेट आ गया एक तरीके से आपके लिए। तो ये जो ढाई सौ रुपये से साढ़े तीन सौ रुपये है, ये तो मैं ही खरीदने के लिए तैयार हूँ आज। अब बात ये कि ढाई सौ से तीन सौ, साढ़े तीन सौ होगा क्या? भाई साहब इस कंपनी में फ्लोट नहीं है। फ्लोट मतलब है कि केवल एक करोड़ शेयर, एक करोड़ शेयर ही बाजार में उपलब्ध है। इसके अलावा और अगर ये साढ़े तीन सौ में भी लिया जाता है मान लीजिए, तो ये कंपनी कुल मिलाकर अगर साढ़े तीन सौ में भी अब इसको अगर शेयर्स को लेते हैं तो ये कंपनी केवल चौदह सौ करोड़ की मार्केट कैप पे पहुंचती है, fine chem, Meghmani fine chem. और मुझे ये लगता है कि चौदह सौ के भाव में भी अंडर वैल्यूड होगी, क्योंकि ये जो फाइन कैम का जो बिजनेस है इसी में मेजर एक्सपेंशन हैं कंपनी के, सारा प्रॉफिट ही इसी में आना है। एग्रो केमिकल में तो केवल पाँच सौ करोड़ का एक्सपेंशन है। हालाँकि पिगमेंट में भी कुछ ना कुछ कंपनी जरूर करेगी या कोई ना कोई प्लान चल रहा होगा, तो उसके बारे में मैं अभी कोई रूमर्स क्रिएट नहीं करता, बट वहाँ पर भी कुछ ना कुछ होगा। पर मैं फाइन कैम पे बात करूँ तो चौदह सौ करोड़ रुपए की मार्केट कैप उस फाइन कैम की हो सकती है अगर साढ़े तीन सौ भाव जाता है। और मुझे लगता है कि साढ़े तीन सौ रुपये में छोड़ने वाले नहीं है। और जो आज पुरानी वीडियो डाली है ना मैंने, जो पुरानी वीडियो डाली है वो ध्यान से सुनिएगा, उसमें इस कंपनी के प्रमोटर ने फाइन कैम का शेयर एक सौ पच्चीस रुपये में खरीद के कैंसिल कर दिया बायबैक। तो जिन लोगों को कॉर्पोरेट गवर्नेंस पे इशू था तो वो समझिएगा, जिसको मैं ढाई साढ़े तीन सौ में खरीदने के लिए तैयार हूँ, उस शेयर को कंपनी ने एक सौ पच्चीस रुपये में देकर विदेशी फंड हाउस से आईएफसी से अपना पीछा छुड़ा लिया। चल यार तू अपने शेयर दे और हमारा पीछा छोड़ो, यानी कि एक सौ पच्चीस रुपये में, यानी कि वो शेयर है ढाई सौ रुपये का है। तो इसका मतलब है कि कंपनी की मैनेजमेंट ने जो एक्स्ट्रा शेयर्स थे वो वहाँ से कैंसिल करा दिए। पहले पाँच करोड़ से जो ज़्यादा शेयर्स थे, तो वो जो भी शेयर्स थे वो एक्स्ट्रा शेयर्स वो आई I F C के कैंसिल हो गए।
तो ये समझिएगा कि जो सवा सौ रुपये वाली चीज़ है वो आज ढाई सौ हो चुकी है। आज मैं, मुझे जो लगता है, यानी कि जो लिस्टिंग के पहले दिन जो प्राइस होगा वो अप्रोक्सीमेटली ढाई सौ रुपये होगा और मैं उसको साढ़े तीन सौ में ख़रीदने के लिए तैयार हूँ। और आपके अलावा जो भी हमारे फ्रेंड सर्कल में लोग हैं, जो हमारे क्लाइंट हैं Alpha Members के अलावा, उन सबको हम एक ही एडवाइस दे रहे हैं कि इस शेयर को छोड़ना नहीं है। तो लिस्टिंग वाले दिन हम इस शेयर को साढ़े तीन सौ में खरीदें। तो वो सभी लोग मेरे को कह रहे हैं कि सर अगर इसमें सर्किट लग गया और सर्किट टू सर्किट शेयर चलता रहा तो इस शेयर को फिर हम लेंगे कैसे, क्योंकि हमारा इंटरेस्ट तो क्लोरो एल्कलाइज वाले बिजनेस में, फाइन कैम में। ये सेम चीज़ बॉम्बे, गुजरात और बॉम्बे वाले ऑपरेटर सब समझते हैं, यानी कि अगर आप कलकत्ता की बात करें, बॉम्बे की बात करें या गुजरात के ऑपरेटर, वो सब इस बात को समझते हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो उन लोगों को ये पता है कि भाई साहब एक रविंद्र नाम का व्यक्ति भी है जो रिटेल इन्वेस्टर्स को अवेयर करता जा रहा है और वो हमारे को ये शेयर खरीदने नहीं देगा, वो फाइन कैम की सारी स्टोरी सबके सामने पहले ही ले आएगा। तो क्या किया जाए? तो क्या किया जाए कि पहले ही Meghmani Organics का शेयर बटोर लो, जिसकी वजह से जो उस टाइम पर शेयर रखेगा उसको पैसे मिल जाएंगे। दूसरी बात है कि रिटेल इन्वेस्टर तीन महीने अगर वो शेयर बेचेगा नहीं तो बहुत सारे ऐसे रिटेल इन्वेस्टर्स हैं जिनके हाथ में गुदगुदी रहती है, अरे यार कुछ तो करना है, कुछ तो करना है, सुबह से शाम तक ट्रेड करना है। अगर उनके शेयर दो तीन महीने बिकेंगे नहीं, डी लिस्ट होंगे, तो जिस दिन डी लिस्टिंग की डेट आएगी वो घबराहट में अपने शेयर बेचे जाएंगे। तो जितना माल बटोर सकते हैं वो बड़े प्लेयर्स बटोरेंगे। जैसे ही फाइन कैम की लिस्टिंग होगी, वो लिस्टिंग पे भी जितने शेयर दो चार पाँच दस दिन में जितना बटोर लेंगे बटोर लेंगे और उसको सर्किट लगाते रहेंगे। और मेरी बेस्ट के सिनेरियो के अंदर, ऑप्टिमिज्म सिनेरियो के अंदर ये सीन है कि ये साढ़े तीन सौ पे अगर मैं खरीदने के लिए तैयार हूँ तो ये शेयर सात सौ रुपये से पहले रुकने वाला नहीं है। उस समय पर फाइन कैम की वैल्यूएशंस होगी अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए। और ये वैल्यूएशंस मुझे जस्टिफाई लगती हैं क्योंकि Meghmani fine chem limited के अंदर जिस तरीके के एक्सपेंशंस हैं, जिस तरीके के प्रोडक्ट हैं, जिस तरीके से वो कंपनी 2023 तक तैयार होगी, वो कंपनी बेसिक केमिकल कंपनी नहीं होगी बल्कि एक स्पेशलाइज्ड केमिकल कंपनी होगी, और जहां पर की वैल्यूएशंस एकदम अलग तरीके से डील होंगे। तो हालांकि हम लोगों को इतनी वेल्थ नहीं बनेगी, असली रूप से अमीर तो देखिएगा कंपनी के प्रमोटर ही बनेंगे, माला माल तो कंपनी के प्रमोटर ही होंगे। तो ये जो मेरी चर्चा है मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। आप अपना खरीदने का, बेचने का डिसीजन खुद लीजिए, बट मैं अपना बता सकता हूँ कि मैं जैसे ही अब नीचे की तरफ दोबारा से शेयर आएगा, हो सकता है मैं इन प्राइजेस के ऊपर भी, जो प्राइस अभी भी मुझे स्क्रीन पे दिख रहे हैं, इन प्राइस पे भी आगे के फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन, वर्तमान में स्टॉक मार्केट की स्थिति कैसी है, धीरे धीरे करके छोटी छोटी क्वांटिटीज़ में डेली बेसिस पर जब तक डीलिस्टिंग नहीं होती है मैं शेयर बटोरता रहूँगा। बट मेरे लिए भाव भगवान है, जितना सस्ता मिल गया उतना मेरा भला। तो महंगा लेने की बजाय मैं ऐसे दिन का इंतज़ार करता हूँ जिस दिन जो है शेयर बाज़ार नीचे के भाव पे हो, उस दिन इकट्ठा करने में मज़ा आता है। और बेचने मुझे है नहीं, तो हम्म, सीधी सी बात यह है कि मेरे फैमिली मेम्बर्स ने भी आधे शेयर बेच दिए थे, वो जितने शेयर उन्होंने बेचे थे उतने शेयर मैंने पर्सनली अब खरीद भी लिए हैं। तो उनके बेचने के बाद वही सारे शेयर्स मुझे दस रुपये नीचे मिल गए। उन्होंने वन थर्टी सेवन फोर्टी पैसे में मिला था, बेचे थे मैंने one twenty seven rupees forty पैसे के आसपास, एक सौ छब्बीस, एक सौ सत्ताईस, एक सौ अट्ठाईस में पिछले दिनों में एकुमुलेट भी किए हैं और अब दोबारा भी आएगा तो मैं एकुमुलेट करूँगा। लेकिन मैं आपको फिर भी बोलूँगा, किसी भी तरीके का अंतिम फैसला अपने विवेक से लें, अपनी खुद स्टडी करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लें और अपने रिस्क एपेटाइट को समझिएगा, आप कितना झटका झेल सकते हैं। अगर स्टॉक मार्केट में ही झटका लग गया और पूरी स्टॉक मार्केट की डी रेटिंग होगी तो भैया शेयर नीचे भी जा सकता है और शेयर यहाँ से भी बीस तीस परसेंट करेक्ट हो सकता है। अगर आपके अंदर दिल है, जिगर है और आप इतना झटका झेल सकते हैं, आपके अंदर पेशेंस है, तो ही भाई साहब इस शेयर्स में बनिए, नहीं तो अपना भी और अपने परिवार का भी समय मत ख़राब करिए और अपना सबसे सबसे खास बात है अपना सर दर्द मत करिए, क्योंकि आप एक बार ले लेंगे, सबसे बड़ी समस्या आप लोगों के साथ यही है कि बहुत सारे जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं उनके अंदर यही है कि शेयर खरीदेंगे अभी और ख़रीदते के साथ भाव पूछेंगे सर अगला टारगेट क्या है। टारगेट कुछ नहीं होता भैया, इसको सेक सकते हो, पका सकते हो, संभाल सकते हो, दो चार साल इसके साथ समय व्यतीत कर सकते हो तो पैसे बनेंगे। ट्रेड का मेरा कोई व्यू नहीं है, मेरी जो स्ट्रेटेजी होने वाली है वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। जितना माल मैं यहाँ से इकट्ठा कर सकता हूँ उतना मैं अपनी कैपेसिटी से, आज की वर्तमान में मेरी जो फाइनेंशियल्स हैं उसके हिसाब से मैं जो भी होगा उतना मैं इकट्ठा यहाँ पे करता रहूँगा। और जब डीलिस्टिंग के बाद रीलिस्टिंग होगी तो उस समय पर भी जो पैसे मेरे पास उपलब्ध होंगे उसके हिसाब से मैं साढ़े तीन सौ रुपये तक की आज के हिसाब से बिड करने की कोशिश करूँगा। तो ये मेरी जो चर्चा है मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो लंबी हो गई है, लेकिन भाई साहब कोई चीज़ समझाएंगे तो छोटे समय में तो समझा नहीं सकता। अब आप कहते हैं कि जी छोटी सी वीडियो बना दो, पाँच मिनट में वीडियो समझा दो, तो पाँच मिनट का तो काम ही नहीं था, समझा कहाँ से देता। और फर्दर एनालिसिस नई वीडियो के अंदर करूंगा। तो कभी-कभी टीचर्स को देखिए डांटने का भी अधिकार होना चाहिए, तो मैं कभी-कभी आपको थोड़े कड़वे शब्द बोल देता हूँ, लेकिन वो सब आपकी भलाई के लिए हैं। आप एक अच्छे इन्वेस्टर बने, आप अच्छी वेल्थ कमाएं, आप बहुत सारा पैसा स्टॉक मार्केट से कमाएं, समझे, और ये ज्ञान केवल यहीं तक ना सीमित रहे, बल्कि आप इस ज्ञान का जो है उपयोग दूसरे शेयर्स में भी करें, वहाँ पर आप एक अच्छा लाभ भी कमाएं, आप एक अच्छे इन्वेस्टर बने। और अगर आप थोड़ी बहुत ट्रेडिंग भी करते हैं तो ट्रेडिंग समझदारी से करें। इसी कामना के साथ ये वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you very much.